नमस्कार दोस्तों, the exam hacker channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग एनर्जी रिसोर्स जो टॉपिक है उसको यहाँ पे हम लोग आज स्टार्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों एनर्जी रिसोर्स पे हम लोग बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करेंगे, जैसे एनर्जी रिसोर्स होती क्या है, उनकी यूसेज क्या है, कितने टाइप की होती है, फिर हम लोग अलग अलग जो टाइप हैं उसको यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग यहाँ पे देखेंगे बेसिक जो कॉन्सेप्ट है एनर्जी रिसोर्सेज को, वो हम लोग आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों एनर्जी रिसोर्स होती क्या है। दोस्तों ऐसी कोई भी ऑब्जेक्ट जो हमें हीट प्रदान करता हो, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता हो, पदार्थों को मूव करने में हेल्प करता हो और पावर देता हो, सारी ऐसी चीज़ें हमारी एनर्जी कहलाती है। एग्जाम्पल के तौर पे आप देखोगे जैसे लकड़ी, लकड़ी को यदि जलाओगे तो हीट प्रदान करेगा, तो लकड़ी हमारा एक एनर्जी हो गया। सन की रेज जब पड़ती है तो भी हीट प्रदान करती है, तो सन रेज हमारा क्या हो गया, एनर्जी हो गया। इलेक्ट्रिसिटी, यदि कोयले से आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हो तो कोयला हमारा इलेक्ट्रिक एनर्जी हो गया। यदि पेट्रोलियम से गाड़ी मूव हो रही है, चल रही है, तो पेट्रोलियम हमारा एनर्जी हो गया। यदि आपको चावल खाने से आपको एनर्जी मिल रही है, आपको पावर मिल रही है, आप काम करने में हेल्प कर रहे हो, तो हमारा चावल भी एक एनर्जी हो गया। तो ऐसी कोई भी ऑब्जेक्ट जो हमें हीट प्रदान करती हो, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती हो, मूव पदार्थों को मूव करने में हेल्प करती हो, पावर देती हो, सारे कुछ ऑब्जेक्ट हमारा एनर्जी कहलाता है। और एनर्जी हमारा वैल्यूएबल है ह्यूमन के लिए, ह्यूमन के डेवलपमेंट के लिए, ह्यूमन के दैनिक कार्यों के लिए, इसलिए एनर्जी हमारा रिसोर्सेज है। तो एनर्जी की यदि यूसेज की बात करें दोस्तों, तो एनर्जी सब जगह यूज होता है। आप बिना एनर्जी के आप बोल भी नहीं सकते, बिना एनर्जी के आप चल भी नहीं सकते। तो एनर्जी दोस्तों यहाँ पे कॉमर्शियल लेवल पे आप देखोगे तो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में एनर्जी का यूज होता है, मैन्युफैक्चरिंग में यूज होता है, और यहाँ पे बोल सकते हो कि सर्विस सेक्टर में यूज होता है, ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज होता है। तो सारा सेक्टर में एनर्जी का यूज होता है। जैसे जैसे कंट्रीज की जीडीपी बढ़ती है, डेवलपमेंट बढ़ता है, वैसे वैसे एनर्जी की डिमांड बढ़ता ही जाता है। तेरह ये हो गया दोस्तों यूजेस ऑफ एनर्जी। अब चलते हैं एनर्जी की कितनी टाइप होती है। दोस्तों यहाँ पे अवेलेबिलिटी के हिसाब से या यूजेस जो आ, उसकी जो टेक्निक है उसके आधार पे आप देखोगे तो दो तरीके से एनर्जी हमारे यहाँ होती है। एक होती है दोस्तों नॉन Renewable एनर्जी या कन्वेंशनल सोर्स एनर्जी, ऐसी एनर्जी जिसको रिन्यू होने में मिलियंस ईयर लग जाते हों और इसको बहुत ज़्यादा आप यूज करोगे तो हमारा एक ख़त्म हो जाएगा अर्थ पे। इस तरह से एनर्जी को एक कैटेगरी में बांटा गया, उसको बोलते हैं non renewable energy resources.
दूसरी टाइप की ऐसी एनर्जी जैसे विंड्स एनर्जी, सोलर एनर्जी, उसको उसको रीजनरेट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, यानी कि वो हम बोल सकते हो कि सफिशियंट या इनफाइनाइट हमारे एनर्जी अवेलेबल है अर्थ पे, उसको बोलते हैं Renewable एनर्जी या non conventional source of energy. दोस्तों इसको थोड़ा सा हम लोग डिटेल में यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे Renewable non renewable एनर्जी की बात करें तो ऐसी एनर्जी के सोर्स जिसको रिन्यू होने में मिलियंस ईयर लग जाते हों, ऐसे एनर्जी सोर्स को बोलते हैं नॉन Renewable एनर्जी। जैसे यहाँ पे दोस्तों एक कैटेगरी है fossil fuel. Fossil fuels term आपने सुना होगा, उसके अंदर दोस्तों आएंगे कोयला, नेचुरल गैसेस, पेट्रोलियम, ये हमारे फोसिल फ्यूल्स के अंदर आएंगे। पेट्रोलियम के दोस्तों यहाँ पे हाइड्रोकार्बन भी एनर्जी भी बोलते हैं, हाइड्रोकार्बन एनर्जी यदि नाम सुना होगा तो उसको पेट्रोलियम भी बोलते हैं। और दूसरी जो यहाँ पे कैटेगरी दोस्तों न्यूक्लियर मिनरल्स, ठीक है, न्यूक्लियर एनर्जी जो जनरेट होती है उसको बोलते हैं न्यूक्लियर मिनरल्स। ये भी हमारा नॉन Renewable एनर्जी है, इस इसको भी बहुत ज़्यादा यूज करेंगे। जैसे मान लो थोरियम का यूज ज़्यादा करेंगे, यूरेनियम का ज़्यादा यूज करेंगे तो ये हमारे ख़त्म हो जाएंगे और इसको फिर से रीजनरेट होने में मिलियंस ईयर लग जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे fossil fuel की बात करें कि कहाँ पे मिलते हैं, तो fossil fuel दोस्तों यहाँ पे सेडिमेंट्री जो रॉक होते हैं, रॉक तीन टाइप के होते हैं आपको पता होगा। एक होता है इग्नियस रॉक, दूसरा होता है मेटामॉर्फिक रॉक, तीसरा होता है सेडिमेंट्री रॉक। तो जो fossil fuel होते हैं, चाहे कोयला हो या नेचुरल गैस हो या पेट्रोलियम हो, सब यहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक में मिलते हैं। और सेडिमेंट्री रॉक, अब देखो इनका जो ओरिजिन है बोल सकते हैं ऑर्गेनिक ओरिजिन है। ऑर्गेनिक के मतलब यहाँ पे डेड जो प्लांट है, एनिमल है, वो ज़मीन के नीचे दब के जब बहुत ज़्यादा प्रेशर और यहाँ पे हीटिंग हुआ तो हीट और प्रेशर से जो एनिमल्स की जो रेसिड्यू थे वो हमारा कोयले में कन्वर्ट हो गया, नेचुरल गैस में हो गया और पेट्रोलियम हो गया। तो यहाँ पे ऑर्गेनिक ओरिजिन है fossil fuel का। ये बहुत ही ज़्यादा डेप्थ में प्रेशर और टेम्परेचर की वजह से सेडिमेंट्री रॉक में पाए जाते हैं fossil fuel. दूसरी इसकी टाइमलाइन की बात करें, fossil fuel कब से स्टार्ट हो रहे हैं, तो जब से दोस्तों एनिमल्स और आप बोल सकते हो कि प्लांट की जब से उत्पत्ति हुई है उस समय से fossil fuel का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो गया था। दोस्तों fossil fuel की फॉर्मेशन आप बोल सकते हो कि 400 से 600 मिलियन ईयर्स पहले कार्बोनिफेरस जो एक टाइम पीरियड है वहाँ से fossil fuel की फॉर्मेशन स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। फिर देखो न्यूक्लियर मिनरल्स, न्यूक्लियर मिनरल्स दो, दोस्तों यहाँ पे जैसे यूरेनियम हो गया, थोरियम हो गया, ये दोस्तों धारवाड़ जो इंडिया में आप देखोगे स्पेशली दो धारवाड़ के जो सिस्टम है, धारवाड़ जो रॉक सिस्टम है वहाँ से आपको मिलेंगे। अब धारवाड़ की रॉक सिस्टम आप देख सकते हो कि 2500 मिलियन ईयर्स पुराना भी हो सकता है धारवाड़ के रॉक सिस्टम। तो fossil fuels हमारा यहाँ पे कार्बोनिफेरस जो टाइम पीरियड है उससे स्टार्ट होता है, लेकिन उससे भी कहीं पुराना न्यूक्लियर मिनरल्स होते हैं, उससे भी कहीं पुराना होता है जो धारवाड़ की रॉक सिस्टम है उस पर बिलोंग करते हैं हमारा न्यूक्लियर मिनरल्स।
तो एक और दोस्तों यहाँ पे ओरिजिन, यहाँ पे देखो मेन कैरेक्टरिस्टिक दे, देखें तो जैसे अभी हम लोग डिस्कस किए fossil fuels जो होती है ऑर्गेनिक ओरिजिन होती है। ऑर्गेनिक ओरिजिन का मतलब यहाँ पे है कि एनिमल्स और प्लांट की डेड रेसिड्यू से बनते हैं। और ये हमारा कार्बोनिफेरस जो पीरियड है 400 से 600 मिलियन ईयर्स पहले उस समय से इनका बनना स्टार्ट हो गया था और सेडिमेंट्री रॉक से ये मिलते हैं fossil fuel. लेकिन यहाँ पे न्यूक्लियर जो मिनरल हैं सेडिमेंट्री रॉक से नहीं मिलते हैं, धारवाड़ जो सिस्टम है उससे मिलते हैं, ठीक है। तो न्यूक्लियर मिनरल मिनरल से दोस्तों धारवाड़ सिस्टम जो 2500 से 1800 मिलियन ईयर्स पुराना है उससे आपको मिलेंगे। और ये दोस्तों जो नॉन Renewable Energy Resources हैं वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, यानी कि सब जगह आपको एक जैसा, जैसे सब जगह कोयला नहीं मिलेगा, सब जगह आपको यूरेनियम नहीं मिलेगा, इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, ये कहीं कहीं पे मिलते हैं और इनको बनने में मिलियंस ईयर लग जाते हैं इसको रीजनरेट होने में। और इसको जलाने से इको फ्रेंडली नहीं है, यानी कि इन्वायरमेंट को हार्म पहुंचाते हैं। CO2 या जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं उसका इमिशन होता है, चाहे आप कोयले को जलाओगे या आप पेट्रोलियम को जलाओगे या नेचुरल गैस को जलाओगे, सबसे यहाँ पे जो होती है ग्रीन हाउस गैसेस इमिशन होती है, इको फ्रेंडली नहीं होता है नॉन Renewable सोर्सेस। तो ये हो गया दोस्तों यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक। अब चलते हैं दूसरा जो कैटेगरी है नॉन कन्वेक्शनल सोर्स या Renewable एनर्जी। ऐसी एनर्जी सोर्सेज जिसको रिन्यू होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, यानी बहुत ही जल्दी हो जाता है। जैसे यहाँ पे सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी को कितना भी आप यूज करोगे ख़त्म नहीं होंगे, ठीक है। तो हमारा सोलर एनर्जी है, इसको हम लोग डिटेल में अलग अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे देख लेते हैं non conventional source of energy होती क्या है। विंड्स एनर्जी हो गया, टाइडल एनर्जी हो गई, ये भी हमारा इनफाइनाइट एनर्जी है। बायोगैस एनर्जी, हाइडल एनर्जी, ये सारे एनर्जी दोस्तों नॉन कन्वेक्शनल सोर्स हैं और ये ख़त्म नहीं होते हैं, ये इसको रिन्यू किया जा सकता है। दोस्तों नॉन कन्वेक्शनल एनर्जी की यदि कैरेक्टरिस्टिक बात करें तो ये सस्टेनेबल Energy Resources हैं। सस्टेनेबल Energy Resources का मतलब है कि अभी आप कितना भी यूज करोगे फ्यूचर जनरेशन के लिए स्टॉक रहेगा, ख़त्म नहीं होंगे, तो सस्टेनेबल एनर्जी सोर्स हैं। इसके अलावा दोस्तों ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी हैं, इन्वायरमेंट को लॉस नहीं पहुंचाते। जैसे सोलर एनर्जी का आप यूज करोगे, विंड एनर्जी का यूज करोगे तो उससे इन्वायरमेंटल की लॉस नहीं होगी, तो इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है। जैसा कि आप देख रहे थे जो नॉन Renewable एनर्जी थे इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं थे, लेकिन आपको solar energy, wind energy generally आपको मोर इक्वली इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड मिलेंगे एज कंपेयर टू जो नॉन Renewable Energy Resources है। इसके अलावा दोस्तों ये चीपर भी हैं, सस्ते भी हैं, लेकिन इनिशियल कॉस्ट ज़्यादा लगती है। जैसे आप मान लो विंड्स यदि प्लांट लगाओगे तो विंड्स मिल लगाओगे तो स्टार्टिंग में इनिशियल कॉस्ट ज़्यादा होंगे, लेकिन आपको ओवरऑल आपको यहाँ पे सस्ता देखने को मिलेगा। तो ये हमारा कैरेक्टरिस्टिक हो गया Renewable Energy Resources का।
तो आई थिंक दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आज हम लोग Energy Resources के बारे में यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक, टाइप, जो बेसिक चीज़ें थी उसको यहाँ पे डिस्कस किए। फिर अगले जो वीडियो में दोस्तों एक एक करके, जैसे अगला वीडियो हम लोग आई थिंक कोल एनर्जी के बारे में हम लोग डिटेल में यहाँ पे स्टडी करेंगे और इंडिया में कहाँ कहाँ पर कोल पाया जाता है उसको भी डिस्कस हम लोग करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.